Hello everyone, welcome to my YouTube channel AH Helpline. कैसे हैं आप लोग? सो IGNOU ने आज दो बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट किया है जिसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिएगा। AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं, IGNOU के स्टूडेंट हो तो हर एक एक ट्रस्टेड इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जो पहला अपडेट है वो है Fresh Admission करने को लेकर। IGNOU ने July 2024 Session के लिए Fresh Admission करने का Last Date सभी प्रोग्राम के लिए, सभी रीजन के लिए 31 जुलाई तक एक्सटेंड कर दिया है। इससे पहले 15 जुलाई तक Last Date था एंड मैंने आप लोग को वीडियो के माध्यम से बताया भी था कि कौन-कौन सा ऐसा प्रोबेबल रीजन है जिसके वजह से Last Date को फर्दर एक्सटेंड किया जाएगा। एंड देखो 31 जुलाई तक Last Date को एक्सटेंड कर दिया गया। मैंने, अ, आप लोग को प्रोबेबल रीजन यही दिया था कि IGNOU में अभी बहुत सारे न्यू प्रोग्राम लॉन्च हुए हैं एंड आप लोग को क्लियरली समझ में आ जाना चाहिए कि, अ, कोई भी यूनिवर्सिटी जैसे आज अगर प्रोग्राम लॉन्च करता है तो उसमें एडमिशन लेने के लिए टाइम तो देगा। ऐसा तो होगा नहीं कि आज एडमिशन स्टार्ट हुआ, अ, कोई भी प्रोग्राम का और कल ही बोला जाएगा कि आज Last Date, आज एडमिशन खत्म हो गया, तो फिर प्रोग्राम लॉन्च करके फायदा क्या जब उसमें एडमिशन नहीं लेंगे तब, ठीक है ना। तो ऐसा बहुत सारे प्रोग्राम है जो IGNOU ने जुलाई मंथ में ही लॉन्च किया है एंड उसमें एडमिशन लेने के लिए, एडवर्टीजमेंट के लिए, स्टूडेंट तक पहुंचने के लिए तो, अ, IGNOU को टाइम देना ही था। तो यही सभी रीज़न है जिसकी वजह से IGNOU ने Last Date को एक्सटेंड किया है, क्योंकि बहुत सारे प्रोग्राम अभी लॉन्च हो रहे हैं। एंड दूसरा ये भी चीज़ है कि IGNOU ने जो जून 2024 से टर्म एग्जाम का रिजल्ट है वो अभी आई मीन प्रॉपर तरीके से डिक्लेयर करना स्टार्ट नहीं किया है, अ, इसलिए, अ, Last Date को एक्सटेंड किया गया ताकि जो भी स्टूडेंट का रिजल्ट डिक्लेयर हो जाए वो आगे फर्दर हायर स्टडीज के लिए IGNOU में एडमिशन ले पाए। तो ये हमेशा से है कि, अ, Last Date को एक्सटेंड किया जाता है, ये सभी प्रोबेबल रीजन के वजह से। एंड, अ, जुलाई के बाद अगस्त में भी Last Date एक्सटेंड होने के चांसेस है बेस्ड ऑन सर्कमस्टेंसेस। ये जब 31 जुलाई, अ, आने वाला रहेगा तो उस टाइम पे मैं आप लोग को चैनल पे बताऊंगा, अगर चांसेस रहेंगे तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। तो जितने भी स्टूडेंट IGNOU के किसी भी प्रोग्राम में अभी भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। एडमिशन कैसे लेना है, कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है, उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है। आप लोग चाहें तो ये वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में और कार्ड में वीडियो का लिंक दिया हुआ है। इससे आप लोग को ये पता चल जाएगा कि IGNOU में एडमिशन लेते कैसे हैं एंड कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है। तो दूसरा इंपॉर्टेंट अपडेट है वो है Re-Registration करने को लेकर। IGNOU ने अभी Re-Registration करने का भी Last Date को 31 जुलाई तक एक्सटेंड कर दिया है एंड अभी ये पैरेलल ही चल रहा है, Fresh Admission and Re-Registration। Re-Registration करने का भी Last Date 15 जुलाई तक था जिसको 31 जुलाई तक एक्सटेंड कर दिया गया है। नाउ Re-Registration, अ, बहुत ज़्यादा दिनों तक एक्सटेंड नहीं होता है, इसलिए जितने भी स्टूडेंट Re-Registration करने के लिए एलिजिबल हैं वो लोग Re-Registration जरूर करवा लेंगे। कैसे करना है उसके ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग चाहें तो ये वीडियो को, अ, ये वीडियो को देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में और कार्ड में वीडियो का लिंक दिया हुआ है। Re-Registration करने का Last Date को एक्सटेंड करने का बस सिंपल से यही रीजन है कि बहुत सारे स्टूडेंट ने Re-Registration नहीं करवाया है एंड हर बार IGNOU ऐसे ही करता है, बहुत सारे रीजनल सेंटर की तरफ से बोला जाता है, मैसेज आता है आपके पास कि आप Re-Registration करवा लो, लेकिन पता नहीं स्टूडेंट का क्या होता है कि उनको Re-Registration का कॉन्सेप्ट ही समझ में नहीं आता है एंड Re-Registration करवाते ही नहीं है। अरे आपने एडमिशन लिया फर्स्ट ईयर में तो सेकेंड ईयर में भी एडमिशन करवाओगे या नहीं, या फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेके उसके बाद से डिग्री कंप्लीट कर लेना है, ऐसे थोड़ी ना डिग्री कंप्लीट होगा। तो Re-Registration तो करना होगा ना सेकेंड ईयर में एडमिशन के लिए, करने के लिए। तो अगर एलिजिबल हो तो करवा लो, इतना लेट करने की क्या जरूरत है। अभी भी मतलब आधा स्टूडेंट ने ही Re-Registration करवाया होगा, आधे से ज़्यादा स्टूडेंट ने अभी Re-Registration करवाया नहीं है। तो खैर 31 जुलाई तक Last Date है, Re-Registration करवा लो। Re-Registration बहुत कंपल्स, I mean important process है, अगर नहीं करवाओगे तो आपका 6 मंथ या 1 ईयर लॉस हो जाएगा। एंड, uh, फिर उसके बाद से, uh, आपको दोबारा Re-Registration नेक्स्ट सेशन में करवाना पड़ेगा, तब जाके आप नेक्स्ट ईयर में एडमिशन ले पाओगे, तो फिर आपके लिए लॉसेस होगा। तो Re-Registration अगर करवा लोगे तो आपके लिए ही बेहतर होगा, टाइम पे डिग्री कंप्लीट हो जाएगा। और देखो Re-Registration करने का Last Date 31 जुलाई के बाद एक्सटेंड होगा या नहीं होगा ये भी डिपेंड करता है, लेकिन आप लोग रिस्क मत लेना। हालांकि लास्ट कुछ सेशन से IGNOU पहले लेट फाइन इंट्रोड्यूस कर रहा है, उसके बाद से फिर Last Date को एक्सटेंड I mean बंद कर रहा है Re-Registration में। तो अभी तो लेट फाइन इंट्रोड्यूस नहीं किया गया है, तो पॉसिबिलिटीज है कि फिर से एक्सटेंड किया जा सकता है, बट वो डिपेंड करेगा 31 जुलाई के बाद। एंड उस टाइम पे मैं पॉसिबिलिटीज देख के आप लोग को चैनल पे बताऊंगा। अभी के लिए फिलहाल जो भी स्टूडेंट ने Re-Registration नहीं किया है वो करवा ले, क्योंकि Last Date को 31 जुलाई तक एक्सटेंड कर दिया है। एंड इसको लेकर IGNOU ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अपडेट कर दिया है and different social media platform पे, अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे एंड बाकी अदर जगह पे भी इस चीज़ को अपडेट कर दिया गया है। सो ये सब इस वीडियो में IGNOU की तरफ से दो बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट किया गया है जिसके बारे में मैं आप लोग को बता रहा था। मुझे उम्मीद है कि आप लोग को वीडियो पसंद आएगा। इस वीडियो को लाइक जरूर कर दे, सभी फ्रेंड के साथ शेयर किया ताकि उनको, उनको भी सही इन्फॉर्मेशन मिल पाए। किसी भी तरीके का डाउट के लिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं या मुझे डायरेक्टली कॉल करके भी अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आप AH Helpline चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो मेक श्योर आप लोग पहली फुर्सत में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। So thank you so much for watching this video. Have a awesome day. Thank you.